हलो गैज वलकम टू माई चानल आइम पलवी आई होप यू और डूइंग वेल आज मैं आपके साथ एक हॉल वीडियो शेर करने वाली हूं आप सबको पता है यह लॉग्डून की वज़े से ऑनलाइन स्वापिंग बहुत दिनों से बन थी बट डिसेंटली ऑनलाइन स्वापिंग स्थार्ट हो गई है ऑनलाइन साइट्स खुल चुके हैं आप ओर्डर कर सकते हैं तो मैंने भी कुछन पहले ओर्डर किया हुआ था ओ तो मैंने ज्यादा कुछ नहीं मंगाया था मुझे जिन चीजों की जरुवत थी और जो प्रोडर्ट मुने खतम हो चुके हैं तो मैंने वही प्रोडर किये थे और गाइस मैंने जितने भी स्टफ बाई किये हैं उन सबके लिंक आपको डिक्रिशन बॉक्स में मिल जाएंग तो मेरे चानल को सुस्काइब कर दें और उसके बगल में जो बेल आइकन है आप उसे भी हिट कर दें तो शली गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेट्स गेट स्टाड़ेट सो गाइस फर्स ली मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं फ्लिपकाट के प्रोड़क्ट जो मैंने फ्लिपकाट से मंगाये थे सो मुझे कुछ इस कार्बोर्ड के पैकजिन में सारे प्रोड़क्ट रसीव हुए थे और आप देख सकते हो इसमें में सारे प्रोट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् Maybelline का waterproof mascara है तो मैं उसे daily basis पे use नहीं कर पाती थी जब आप waterproof mascara लगाते हो तो उसे निकालना थोड़ा tough हो जाता है बट आप without waterproof mascara लगाते हो तो वो आपके eyes के लिए पे अच्छा होता है क्योंकि आपको all time waterproof mascara नहीं लगाना चाहिए वो आपके lashes को बहुत ही जादा harm करता है तो इसलिए मैंने ये lotus का मशकरा मंगाया था इसकी price है 295 आपको अगर दिख़़ा हो तो इसकी price है 295 बट मुझे ये on discount 220 का पड़ा था और मैंने इसे use भी किया है ये बहुत ही अच्छा work करता है ये उतना ये ज़्यादा length हो नहीं देता पर ये volume बहुत अच्छा देता है आपके lashes पे and daily basis पे simple look पे ये बहुत ही अच्छा work करता है मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा ये mascara आप चाहो तो ये try कर सकते हो अगर आप beginners हो तो मैं इसका link आपको description box में डाल दूँगी so yeah ये था मेरा पहला product so जो next product है वो है ये Swiss beauty का metallic liquid eyeshadow so ये पूरे six का शेट है जो मैंने मंगाया था flip card से ही मैंने ये भी मंगाया हुआ है अगर आप ये one खरीतते हो एक खरीतते हो तो ये आपको पढ़ेगा $199 का इसकी real price $199 है so guys मुझे ये बहुत ही अच्छे discount पे मिल गया था ये मुझे 540 में मिला है so guys can you believe ये मुझे 6 का सेट बच 540 में मिला है and मैंने इसे भी use करके देखा है ये बहुत ही अच्छी quality में है ऐसा नहीं कि ये बहुत ही cheap quality में ये बहुत अच्छी quality में है ये बहुत अच्छी work भी करता है and अगर आप bigments हो तो आप प्रीस ट्राइब करें इसे ये मुझे 3 के pack में मिला है इसमें 3 प्रोड़क्ट है 1, 2 & 3 आप इसे face razor की तरह भी use कर सकते हो जो हमारे यहां पर अपर लेक्स पर छोटी-छोटी से hair होते है आप उसे clean करने में ये बहुत ही अच्छा help करता है आपके eyebrow को जिसे आप eyebrow बनाना प्रिफर नहीं करते हो आपके eyebrow already बहुत अच्छी है बट पर कहीं कहीं पर छोटे से hair है तो वह से भी आप उसे erase कर सकते हो इसकी help से और इसकी price है इसकी price यहां पर इसकी price इसमें नहीं लिखी है बट यह मुझे मिला था 190 में जो कि बहुत ही अच्छा deal है मुझे बहुत ही अच्छा लगा जो जो next product है वो है यह Swiss Beauty का concealer अगर आप मेरी वीडियो स्टार्टिंग से देख रहे हो तो आपको पता हुआ कि मैं सिर्फ एक concealer यूज़ कर रही हूँ वो है Swiss Beauty का concealer मुझे वो concealer personally बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि वो firstly वो beginner friendly है budget friendly है और उसकी coverage भी बहुत ही अच्छी आती है अगर उसकी price की बात करे और उसके quality की बात करे तो प्राइस यहां है और quality यहां है क्योंकि आपको 165 और सेड़ वाइज 69 65 होते रहता है उसकी price तो आगर आप 165 में आपको इक इतना अच्छा concealer मिल रहा है that is a great deal guys बहुत ही अच्छा डील है इसलिए मुझे यह concealer बहुत ही पसंद है मैं अगर concealer भी dry करने का सोच रही हूं बट अभी के लिए मैंने अगें यह concealer ही मंगाया है यूज करने के क्योंकि लास्ट वाला मेरा खतम हो चुका है बहुत ही थोरे से उसमें बचे हुए है तो इसलिए मैंने यह मंगा लिया है और इसकी price 165 है और मेरा जो शेड है वह 03 मियोन है यह ज़िए यह था मेरा flip card का flip card के products देन मैं आप लोगे साथ शेयर करी हो purple के product so first one is that coconut cream good wife's coconut cream आप इसे day cream की तरह भी यूज कर सकते हो night cream की तरह यूज कर सकते हो और आप इसे as a moisturizer भी यूज कर सकते हो अगर आप टीनेजर्स हो आप एक अच्छा सा affordable moisturizer धून रहे हो तो आप यह moisturizer जरूर ट्राइ करे गाइस यह बहुत ही अच्छा moisturizer है और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि यह बिल्कुल पर चिप चिपा नहीं होता है यह आपके स्कीन में इतने अच्छे से observe हो जाता है आपने देखा होगा मैंने लास्ट के दो तीन वीडियो में मैंने इसे use किया हुआ है as a moisturizer यह बहुत यह बहुत ही अच्छा moisturizer है then next मैंने मंगाया था यह good vibes का activated charcoal face mask so मैंने पहले भी इसे use किया हुआ है मुझे यह बहुत ही अच्छा लगता है इसके results मुझे बहुत ही सही लगते है तो इसलिए मैंने वो मेरा ख़तम हो चुका था इसलिए मैंने दूसरा भी मंगा लिया था and guys अगर आप कुछ affordable में कोई face marks ढूंद रहे हो जो कि बहुत ही अच्छा हो और आप जानते हो चार्पर है model skin के लिए कि इतना ही ज्यादा beneficial होता है तो आप यह जरूर ठाई करें यह आपको बहुत ही अच्छे rate पे मिल जाएगा तो इसकी price है so इसकी भी price 225 but on discount यह भी मुझे 189 में मिला था which is the great deal so guys जैसा कि मैंने बोला कि आपने decision box जलूर चेक करें मैं इन सब के buy link उसमें डाल दूंगी आप चेक कर लें so next जो product है वो है यह good vibes का rose hip serum so आप सभी जानते हो कि यह जो serum है यह कितना affordable and कितना सई serum है so guys firstly तो good vibes के सारे priority बहुत अच्छे होते हैं कुछ प् के skin पर suit नहीं करते हैं बट अगर quality की बात की चाहे तो good vibes के good vibes के product बहुत ही अच्छे होते है and serum तो मैं बहुत time से use कर दी हूँ good vibes का मुझे बहुत ही पसंद है तो मेरा last वाला जो था वो खदम हो चुका है actually वो खदम नहीं हुआ था मेरे से वो गिर गया था तो उसमें बस अधाल है यह 15 आण यह मुझे मिला था 183 में soya आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं कोफ and lessons के product प्रोडक्ट मुले थे कुछ मुझे ऐसे इस packaging में प्लास्टिक की packaging में यह बहुत ही अच्छी पैकसिग में मुझे डिलिवर हुआ था बहुत ही अच्छे से प्थी पैक किया वा था, शाल प्रोड बहुत ही अच्छे से पैक किये वे थे, मुझे इसकी delivery थोड़ी लेट मिली थी क्योंकि ये lockdown है और आप लोग को पता है एक lockdown के वज़े से थोड़ी delivery में problem हो रही है तो वो कोई issue वाली बात नहीं है so जो पहला product है मैंने मंगाया है वो है ये 20 something का beauty blender so ये है इसकी so ये है इसकी packaging so अब देख सकते हो ये कितनी cute सी packaging है guys the street आप देखने में भी बहुत क्यूट सा है चोटा सा है आप देख रहे हो and ये बहुत संप्त है बहुत ही अच्छा है मुझे ये बवाद अच्छा लगा गास बहुत ही जादा मुझे अच्छा लगा आप देख रहे हो यह कितना soft है आपको ऐसी ही पता चल जाते हैं यह कितना soft है so guys इसकी price है 125 and यह मुझे पढ़ा भी 125 में ही है no discount but yeah guys यह बहुत ही अच्छा product है अगर आप beginner है और आप कोई अच्छी quality का beauty blender ढूम रहे हैं यह बहुत ही अच्छा है so जो मेरा next product है वो उसके लिए मैं बहुत ही excited हूं क्योंकि मैं यह product बहुत ही राइम से मंगवाना चाहती थी so yeah so यह product मुझे कुछ ऐसे इतने अच्छे से wrap होगी मिला था अब देख सकते हो yeah and again एक bubble wrap है so जो मेरा next product है वो है 20 something cosmetic का यह eyeshadow palette so मैंने यह palette use करते वे देखा था निधी दी को उनके makeup tutorial में यह palette बहुत ही पसंद आया था मुझे इसके colors बहुत ही ज़्यादा पसंद आयते हैं so मैं उस टाइम से ही चाहती है यह eyeshadow palette मगाऊं बट बीच में तो आपको पते यह lockdown हो गया था जिसे कारण आप कुछ कोई भी stuff online नहीं मगा सकते थे but जैसे ही lockdown खुला मैंने यह order किया but हुआ क्या कि मैंने जैसे ही order किया तो वहां पे मांग रहा था online payment but मैंने सुचा मैं online payment कर दूँ बट मुझे अगर product receive नहीं हुआ क्योंकि आपको पते यह भी lockdown वे से कितना problem चल रहा था so after 2-3 hours मैंने देखा मुझे notification आया कि she already available मैंने just in second मैंने order कर दिया and मुझे यह color receive हुआ yeah मुझे यह color receive हुआ guys यह palette and so look at the color guys yeah and आपको कुछ ऐसा mirror भी full mirror receive होता है आप देख सकते हो so guys इस palette का review मैं बहुत ही चलद अपनी channel पर करने वाली हूं so आप जरूर बने रहें and जरूर देखे so अगर इसकी price की बात करें तो यह इसकी price थी 400, 399 so and यह मुझे मिला है 350 में so 50% so 50 rupees off था that's it so yeah guys यह था मेरा आज का haul video यह video आपको कैसा लगा आप मुझे comment box में बताए and आप ऐसे videos और देखना चाहते हो तो आप यह भी मुझे comment box में बता सकते हो and yeah guys आप next video जरूर देखें क्योंकि next video होने वाला है 20 something palette का review क्योंकि मैं जानती हूँ बहुत सारे लोगी से मंगाना चाहते हैं बहुत सारे लोग को यह palette पसंद है so इसलिए guys आप next video जरूर देखें and अगर यह video आपको पसंदा है तो मेरे video को like करें and अपने friends and family के साथ इसे share कर दें and अब तक अगर आपने मेरे शानल को subscribe नहीं किया तो मेरे शानल को subscribe कर दें उसके बगल में जो bell icon है उसे भी hate कर दें लाकि मेरे video का notification आपके पैस जाता रहे so yeah guys मुलते हैं next video में तक तक के लिए bye take care